कि जाती कैसे खतम हो उसके उपर डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर से लिकित भासन मांगा गया डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर जी ने लिकित भासन दिया और जाती तोड़े मंदल के जो सदसे थे वो आरे समाज के लोग थे उन्होंने जब उस भासन को पड़ा तो उन्होंने का बाबा सहब या तो आप इसमें कुछ चेंज कर दो हमारे कहने से वरना हम आपको बुला नहीं पाएंगे तो डॉक्टर बाबा सहब अमबिटकर ने कहा कि चेंज करना तो दूर की बात है मैं एक कौमा और मात्रा भी नहीं हटा सकता चुकि उसके अंदर उन्हें पूरा जो हिंदु धर्म के अंदर जो गणे वैवस्ता और जाती बाद है वो किस हद तक पूरे देश को खोकड़ा कर रहा है किस हद तक देश को पूरी तरह से बरबाद कर रहा है किस हद तक वो नसलों को उसने तभा कर दिया उसका पूरा चितरन पूरा व्यग्जानिक तरीके से पूरा scientifically और research करके जो उन्होंने बाबा सहब अंबेटर ने वो लिखा था जब उन्होंने बाबा सहब को बुलाने से मना कर दिया तो वो भासन बाबा सहब ने annihilation of caste यानि जाती का विनास उसके रूप में छखवाया और फिर जाती खतम करने का पूरा जीवन उन्होंने अपना लगाया लेकिं जाती खतम नहीं हुई आज ही हम देख रहे हैं पिछले कुछी दिन पहले की बात है हमारे देश के राश्टरपती रहते हुए रामलात कोवि चिम्टों से उन्हारे मढायों की मुद्स परता अध्मका पक्रफेल फूले कोई परटा हो रही हैं हमारे मंदिल फर्वें twee तो भी हट्ता हो आए दिन छी समझ लिएगा निखाल लाम हो रहा है था हमारा जो संघर से कुव कोई पचाने का एंपम्ले बनने का राजनिती कर महिलाओं को अगर पती मर जाये जवानी में तो भी उनको दूसरी साधी करने का हक नहीं था और इसके साथ साथ अगर पती छोड़ दे उनको गजारा भता लेने का हक नहीं था और पती अगर जालिम और कुरूर हो तो उन्हें तलाक का हक नहीं था पती की संपती में पिता की स अधिकार देना ये हिंदू धर्म पर हमला है लेकिन डॉक्टर बाबासाइब अपने देश की महिलाओं को उनके मांद सम्मान के लिए उनकी हख अधिकार को नहीं देला सकता तो मुझे कानूनमंत्री बने रहने का कोई हख नहीं है उन्होंने कानूनमंत्री के पद से इस्ति वाद देने का उसी तरह के गोरों की निबूती हो रही है कि मेरे बहन पिट्यू के साथ बलात कार करके हतिया की जारी है आए दिन रोज इसतरी की ह्टाइब हो रही है मेरे समाज के युदा की जारी है गोड़ी पर चलने पर हमले हो रहा है तो ऐसे मंत्री बने रहे के हम गाय के लिए इस लड़ाई को शुरू करेंगे और हमने इसके लिए लाहे सब्सक्राइब तो आज की जो यात्रा है वह जाती उनमूलन के सुरुवात के लिए संकल्फ के लिए और ऐसी किसी भी माननेता को जो माननेता हमारे साथ पक्षपात करती है, जो माननेता हमें अंदकार में डालती है, जो माननेता हमें व्यज्ञानिक दरश्टिकों से दूर करती है, जो माननेता हमें प्रग्याप के उपर आधारित ग्यान से बंचित करती है, ऐसी किसी भी मानन ताको हम लोग नहीं मानेंगे हम अपने समाज के हकदिकारी को लड़ाई को लड़ेंगे और अब जाती मुक्त भारत का संकल्प लेकर वहाँ से पूरे देश का बर्मन करने में निकलूँगा और आज ही सामको मैं यहां से नागपुर देख्षा भूमी जा रहा हूँ कल नागपुर के देख्षा भूमे में महाँ पर भी मैं बाबा साब को नमन करते हैं उस मिट्टी पर जब बाबा साहन देख्षा ली थी महाँ भी यही संकल्प दो रहा हूँगा और वहां से परसो सुबा मैं वहां से आगे जाओंगा चंदरपुर माँ भी बाबा से हमने अगले दिन दीख साज जाई थी वहां उस मिट्टी को भी मैं पवित्र भूमी को नमन करूँगा और इसी संकल्प के साथ फिर पूरे देश का भरमन का हम लोग पूरी टार्गेट क चाहिए चलो सुक्र है हमारे अंदुलन का एक तो फाइदवा पहली बार कम से कमारा सिर ने स्टेंट दो लिया चाहिए उपरी मन से लिया जुटे मन से लिया उसको आकार हम लोग देंगे समाज कह रहा है कि वह आपके साथ कड़ा है लेकिन आप अभी भी केजडिवाल कि सारे मनुवादी लोग बुद्ध के धंब से डरते भी हैं और नफरत भी करते हैं वो डॉक्टर बाबासाइब अंबिटकर से डरते भी हैं उनसे नफरत करते हैं तो अब ये बाबासाइब का नाम लेने से काम नहीं चलेगा विदेश में जाके कहते हैं मैं बुद्ध के कि अब रहने दो चुकि उसको पता लगा है पुरा देश तयार है और इसको जाज जीतना जादा बढ़ाएंगे उतनी मुसीवत उनके लिए आने वाली है उस्ताज में वह चाहते थे यह एक उनका मुख्य सवाल ता जो मैं आप सब को बताना चाहता हूं उनका मुख्य सवाल यह था कि क्या वो बाइस प्रतिग्याएं जो चोदा एक्टूबर उनीसोचपन को डॉक्टर बाबा सब इंबिटकर ने ली थी क्या उनकी प्रासिंगिता आज भी है तो मैंने विस्तार से जितना घटना गरम हुआ है जिसमें राष्टपती जी के साथ भी हुआ जिसमें ह मैं आज कोई राजनिती की चर्चा नहीं करना चाहता चुकि यह जाती उन्मूलन संकल प्यात्रा है जब तक मेरे सांस में सांस है तब तक मैं पूरे देश का दोरा करके पूरे भारत को जात्यमुक्त बनाने के लिए जो भी कुछ करना पड़ेगा मैं अपने पूरे साथि हो रही है अलग अलग पार्टियों के हमारे सांसत विजायक मंत्री फोन भी कर रहे हैं अंतर मंसे वो चुड़ रहे हैं उनको मुझे लगता कुछ दिन हो निकल के बाहर आएंगे उनका डर खतम हो रहा है सब देखते रहे हैं कुछ लोग कर रहे हैं और आने वाले सब को सा बोलते किसी के सरकलम की बात बोलते उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं होता है अगर इस देश का बहुजन इस देश का मूल निवासी अगर कोई बात बोल देता है तो यह जरकारे जो है मोन हो जाती है और इस मोन का यह करना आप देख सकते हो आग अपते हैं अजिव घ्घजडद थेख सकते है डिजड़ दे गाट थेते हैं आप प्लिप्रेश्प्राइब कर दो जान लाल वे गता हुआ टॉजब कर दोै जाने झांप्रिवार्ण्स